जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज़ तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ़ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है नॉर्मल।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का study for civil services में। ये हमारी क्लास है Environment की, और Environment की क्लास में आज का हमारा टॉपिक होने वाला है पारिस्थितिकी पिरामिड। तो बिना किसी देरी के चलिए इसको पढ़ते हैं, जल्दी से समझते हैं। और पेपर में इससे देखिए सवाल आ जाता है, कई बार पेपर में इससे सवाल पूछा जा चुका है, तो चलिए जल्दी से इसको समझ लेते हैं। देखो पारिस्थितिकी पिरामिड क्या है, तो देखिए पिरामिड ही बनेगा, पिरामिड इस तरीके की श्रृंखला, इसको हम पिरामिड कहते हैं, उल्टा भी हो सकता है। तो ये क्या है, ये जो आपको बड़े बड़े त्रिभुज दिखाई दे रहे हैं, इन्हीं को हम कहते हैं पारिस्थितिकी पिरामिड। और पारिस्थितिकी पिरामिड से हमें यह पता चलता है किसी परितंत्र में, बेसिकली जब हम पारिस्थितिकी पिरामिड पढ़ते हैं तो इससे हमें तीन चीजें पता चलती हैं। क्या क्या? पहली चीज हमें यह पता चलती है किसी परितंत्र में जंतुओं की संख्या क्या होगी, पहली चीज जो पता चलेगी। दूसरी चीज हमें पता चलती है पारिस्थितिकी पिरामिड से किसी भी परितंत्र में जीवों का भार क्या होगा। और तीसरी चीज हमें पता चलती है कि किसी परितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह किस तरीके से होता है। तो पारिस्थितिकी पिरामिड हमें क्या क्या चीजें बताते हैं? तीन चीजें बताते हैं, जीव संख्या, जीव भार और जीव ऊर्जा। ध्यान रखना यही है। अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। देखो पारिस्थितिकी पिरामिड किसी परितंत्र में पोषण स्तरों का आलेखी निरूपण है। इनकी आकृति पिरामिड की तरह होती है और ये तीन हो, तीन प्रकार के होते हैं, वही जो मैंने अभी आपको बताया है ना, जीव ऊर्जा, जीव भार और जीव संख्या। उत्पादक पिरामिड के आधार पर रचना करते हैं, यानी ध्यान रखना हमेशा कि किसी भी पिरामिड के सबसे नीचे कौन होंगे, हमेशा उत्पादक होंगे। ध्यान रखना इस बात को, चाहे पिरामिड सीधा हो चाहे पिरामिड उल्टा हो, यहां पर भी उत्पादक होंगे। यानी कोई भी अगर पिरामिड बनेगा तो उसके आधार पर कौन होंगे, हमेशा उत्पादक होंगे, यानी प्रोड्यूसर होंगे। और पिरामिड की अनुवर्ती श्रेणियां शाकाहारी, मांसाहारी तथा शीर्षस्थ मांसाहारी स्तरों को दर्शाती हैं। अब जैसा कि हमने देखा कि तीन प्रकार के पिरामिड होते हैं, तो पहला जो इसमें टाइप है वो क्या है, वो है संख्या पिरामिड, जीव संख्या पिरामिड। अब जीव संख्या पिरामिड से हमें क्या पता चलेगा? जीव संख्या पिरामिड से हमें यह पता चलेगा कि किसी भी परितंत्र में, ठीक है, किसी भी परितंत्र में जीवों की संख्या किस प्रकार से होती है। आपको ध्यान रखना चाहिए कि जीव संख्या पिरामिड सीधा और उल्टा दोनों ही हो सकता है, ये ध्यान रखना, सीधा भी हो सकता है और उल्टा भी हो सकता है, यानी इसको सीधा भी बनाया जा सकता है और उल्टा भी बनाया जा सकता है। उदाहरण के लिए घास के मैदान में घासों की संख्या उन शाकाहारियों की संख्या से अधिक होती है जो उन्हें खाते हैं। अब कैसे है जरा इसे समझ लेते हैं। देखो जरा इसको, देखो जरा, घास में हम बात करते हैं साहब, ठीक है, ये एक उदाहरण है घास स्थल का। तो घास का मैदान है, तो घास के मैदान में सबसे ज्यादा क्या होगी? घास होगी। और घास कौन है? उत्पादक। घास को कौन खाएंगे? हिरन, ठीक है, हिरन खा रहा है। हर स्थिति में हिरन से ज्यादा संख्या घास की होगी, यानी हिरणों की संख्या कम होगी, घास की संख्या ज्यादा होगी। और नेचर ने इसको ऐसे ही डिजाइन किया है। अगर यहां पर घास की संख्या कम हो जाए और हिरणों की संख्या ज्यादा हो जाए तो हिरण भूखे नहीं मर जाएंगे। तो नेचर ऐसा नहीं करती है, हर हाल में भोजन का प्रबंध रहता है जिससे जीवों का जीवन चलता रहे, ठीक है, क्योंकि इनको नेचर ही तो आगे बढ़ा रही है, तो नेचर इनका पूरा ध्यान रखती है। तो एक घास के परितंत्र में अगर हम बात करेंगे तो घास के परितंत्र में सबसे ज्यादा संख्या किसकी होगी? घास के मैदान में घास की होगी। उसके बाद कौन? प्राथमिक उपभोक्ता जैसे हिरन है। अब हिरन घास को खा रहा है तो घास ज्यादा है, हिरन कम है, तो यहाँ का एरिया देखो ज्यादा है और यहाँ का एरिया कम है। उसके बाद हिरन को कौन खा रहा है मान लो, उसके बाद मान लो हिरन का शिकार कर रहे हैं कौन? भाई हिरन का शिकार कर ले रहे हैं यहाँ पर हम, हम कहते हैं जैसे होते हैं लगड़ भग्गे, है ना, लगड़ भग्गे, है ना, लियोपार्ड कह सकते हैं ना, या भेड़िया कह लो यहाँ पे। चलो अब आप देखेंगे एक जंगल में हिरणों की संख्या ज्यादा होगी अपेक्षाकृत भेड़ियों की संख्या से, यानी किसी भी जंगल में भेड़िए कम होंगे और हिरन ज्यादा होंगे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए ताकि हिरणों को मतलब ताकि भेड़ियों को पर्याप्त मात्रा में हिरणों का भोजन प्राप्त होता रहे, ठीक है। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर हिरन खाएंगे, मतलब भेड़िए खाएंगे क्या भाई, वो तो मांस ही खाएंगे, तो फिर ये समस्या हो जाएगी। और सबसे ऊपर कौन रहेंगे? उच्च मांसाहारी, जैसे शेर। अब एक जंगल में अगर आप देखोगे तो एक जंगल में शेरों की संख्या आपको सबसे कम मिलेगी। क्यों? क्योंकि ये उच्च मांसाहारी है। प्रकृति ने शेर को इस तरीके से बनाया है कि शेर 24 घंटे में से 20 घंटे सोता है, और 20 घंटे सोएगा, जो 4 घंटे जगता है वो केवल शिकार करने के लिए जगता है। बढ़िया उठेगा, एक आध हिरन पकड़ेगा या एक आध भैंस पकड़ेगा, उसको खाएगा और खा के फिर सो जाएगा। एक बार शिकार कर लिया तो 2-3 दिन तक शिकार करने की उसे आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इतना सारा भोजन ही कर लेता है। अब आप अगर इमेजिन करो कि अगर शेरों की संख्या ज्यादा हो जाए, बहुत ज्यादा हो जाए, है ना, हिरन या भैंसों की संख्या कम हो जाए, तो ये नेचर में अच्छी बात थोड़ी है भाई। अगर शेरों की संख्या ज्यादा हो जाएगी, भैंसों की या हिरणों की संख्या कम हो जाएगी, तो शेर खाएंगे क्या? एक स्थिति ऐसी आ जाएगी कि शिकार कम हो जाएगा, और शिकार कम हो जाएगा तो शेर भी मरने के कगार पर आ जाएंगे। तो ये नेचर इसको इस तरीके से बैलेंस करके चलती है कि भोजन हमेशा ज्यादा रहे खाने वाले लोगों से। तो आप देख रहे हैं कि किसी भी घास स्थल में ये पिरामिड सीधा बन रहा है, जिसमें घास की संख्या सबसे ज्यादा है और शेर की संख्या सबसे कम है।
ठीक है, उम्मीद कर रहा हूं आपको समझ में आ रहा होगा ये। अब इसको हम उल्टा भी बना सकते हैं, कैसे, कहां बना सकते हैं साहब? यहां हम इसको बना सकते हैं एक जंगल में। ठीक है, जंगल में क्या है, ये इसको आप एक पेड़ का एग्जाम्पल समझ लो, ये एक पेड़ है। ठीक है, ये एक पेड़ है। अब अगर हम एक पेड़ की बात करें साहब, ठीक है, ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल है किसका, ये एक पेड़ है। ठीक, पेड़ में अगर आप देखोगे जीव की संख्या के अनुसार हम यहाँ पे देख रहे हैं, क्योंकि जीव संख्या चल रहा है ना, तो पेड़ का अगर आप एग्जाम्पल लोगे तो पेड़ एक है और पेड़ क्या है, उत्पादक है, तो ये कौन हो गया, ये हो गया पेड़। संख्या इसकी एक ही है तो सबसे कम है। पेड़ के ऊपर कौन रह रहे हैं, पेड़ के ऊपर रह रहे हैं बहुत सारे कीट पतंगे। बात समझ रहे हो ना, पेड़ के ऊपर कौन रह रहे हैं, बहुत सारे कीट पतंगे। तो कीट पतंगों की संख्या, सॉरी इसको थोड़ा साफ कर लेता हूं मैं, तब आपको समझाता हूं। हाँ जी, ये हो गया पेड़। पेड़ के ऊपर कौन निवास कर रहे हैं, पेड़ के ऊपर निवास कर रहे हैं बहुत सारी चिड़ियां। ठीक है, बहुत सारी चिड़ियां निवास कर रही है। ठीक, तो चिड़ियों की संख्या ज्यादा है। चिड़ियों के खाने के लिए यहां पर मौजूद है क्या, बहुत सारे कीट। सही है ना, तो कीटों की संख्या चिड़ियों की संख्या से ज्यादा है। और इन कीटों के आसपास रहते हैं बहुत सारे सूक्ष्म जीव, फंगस वगैरह, उनको कीट खाते हैं। तो कहने का अर्थ है कि इसको हम उल्टा भी बना सकते हैं। अब उल्टा अगर हम बनाएंगे तो ये किसका एग्जाम्पल है, जीव संख्या का ही तो एग्जाम्पल है। अब अगर आप एक पेड़ को देखोगे तो पेड़ की संख्या सबसे कम है, एक ही पेड़ है, लेकिन उस पेड़ पर कितने सारे परजीवी निवास कर रहे हैं, इनकी संख्या बढ़ती जा रही है। पेड़ एक होगा लेकिन चिड़ियों की संख्या ज्यादा होगी। उन चिड़ियों से भी ज्यादा संख्या किसकी होगी, जो उसके आसपास कीट पतंगे हैं जिनको चिड़ियां खा रही हैं, और उन कीटों से भी संख्या किसकी ज्यादा होगी, सूक्ष्म जीवों की होगी जिनके साथ कीट निवास कर रहे हैं। तो यहां पर हम देख सकते हैं कि किसी भी, किसी भी परितंत्र में जीव संख्या को, जीव संख्या पिरामिड को सीधा भी बनाया जा सकता है साथियों, और उल्टा भी बनाया जा सकता है। इसको सीधा उल्टा दोनों ही प्रकार से हम लोग बना सकते हैं। दोनों के एग्जाम्पल हमने यहाँ पे देखे। अगली क्लास में हम चर्चा करेंगे जीव भार पिरामिड की या जीव द्रव्यमान पिरामिड की, कि जीव द्रव्यमान पिरामिड क्या होता है, क्या इसको सीधा उल्टा बनाया जा सकता है और बना सकते हैं तो कैसे काम ये करेगा। उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। इंटरेस्टिंग टॉपिक था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, छोटा सा वीडियो है, इसी प्रकार के छोटे-छोटे वीडियोस बना करके हम आपको सारा का सारा सिलेबस कवर करा देंगे। ठीक है, पूरा का पूरा Environment. तो अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, और अगर आप हमसे प्रॉपर जुड़ना चाहें, हमसे जुड़ करके प्रॉपर तैयारी करना चाहें इस चैनल के माध्यम से, क्योंकि ये पूरी तरह से फ्री है, ये study for civil services का फ्री इनिशिएटिव का हिस्सा है। यहाँ पर हम आपको सारी के सारे पेड पीडीएफ को फ्री में जो है पढ़ा देंगे, फ्री में। और इतना करने का दम केवल study for civil services में ही है कि वो आपके लिए सारे वीडियोस फ्री रखता है। तो अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, सारे सब्जेक्ट प्रॉपर पढ़ना चाहते हैं, मैंने इस चैनल पर पूरा का पूरा ज्योग्राफी कवर किया है, पूरा का पूरा यूपी स्पेशल कवर किया है, और अब शुरू हो रहा है Environment. तो अगर आप बिल्कुल सिरे से तैयारी करना चाहते हैं तो आज ही हमको सब्सक्राइब करिए, हमें फॉलो करिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।